Hello friends, ice cream class day 2। मैंने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम जामुन, जिसे ब्लैक प्लम कहते हैं। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है। सबसे पहले हम इसकी गुठलियाँ निकाल लेंगे। चाकू से इस तरह से छील कर आप इसकी सारी गुठलियाँ निकाल लें और उसके बाद इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में ले लें। मिक्सर ग्राइंडर में लेने के बाद इसे आपको बिल्कुल चिकना पेस्ट बनाना है, इसमें आपको पानी नहीं डालना है। जामुन एक सीजनल फ्रूट होता है। ये बहुत ही ज़्यादा मीठा और स्वादिष्ट होता है और इसमें कई औषधिक गुण भी पाए जाते हैं। ये डायबिटिक पेशेंट के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है, इसलिए आप ये आइसक्रीम उनको भी खिला सकते हैं। साथ ही ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। ये एक तरह का एसिडिक फ्रूट होता है, साथ ही इसमें ग्लूकोज़ और फ्रक्टोज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये फ्रूट आप कोशिश करें कि आप हमेशा अपने डाइट में शामिल करें। जब सीज़न होता है तो ये फ्रूट आप ज़रूर खाएं। इसे मालाबार फ्रूट ब्लैक प्लम भी कहा जाता है, जावा प्लम भी कहा जाता है, इंडियन प्लम भी इसे कहा जाता है। तो ये बहुत ही यमी और डिलीशियस फ्रूट होता है और आज इसी के साथ मैं आपको एक बहुत ही अच्छा सा फ्रेश फ्रूट का आइसक्रीम शेयर कर रही हूँ। तो आप मेरे ये वीडियो को पूरा देखें। सी फ्रेंड्स, मैंने इसे पेस्ट में कन्वर्ट कर लिया। आप इसका कलर देख सकते हैं कितना सुंदर, बिल्कुल जामुनी, जो बिल्कुल पर्पल कलर होता है वो आया है। मैंने इसमें कोई कलर ऐड नहीं किया है। पेस्ट बनाने के बाद आप इस तरह से इसे एक बाउल में निकाल करके किनारे रख लें। उसके बाद हम अपना आइसक्रीम का प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। इस आइसक्रीम को मैं सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बनाने वाली हूँ। मैंने जामुन का पेस्ट रेडी कर लिया है। अब हम इसके लिए लेंगे बिल्कुल ठंडा 3/4 cup whipping cream. Whipping cream का ऑप्शन मैंने आपको पहले भी बताया है, आप अमूल क्रीम इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट और भी ऑप्शंस हैं जो मैं आगे आने वाली क्लास में आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है, अमूल क्रीम नहीं है, तो आप इन दोनों के बिना अपनी बहुत ही ज़बरदस्त क्रीमी आइसक्रीम कैसे रेडी कर सकते हैं।
ये देखिए, मैंने इसे 3 से 4 मिनट के लिए बीट कर लिया है और ये बहुत अच्छा थिक हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारा सेकेंड इंग्रेडिएंट जो इसको बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस टेस्ट देने वाला है, वो है 1/4 कप होममेड मिल्क मेड मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। आप होममेड की जगह इसको मार्केट से भी ला करके यूज़ कर सकते हैं। इसे भी आपको 1 मिनट तक अच्छे से बीट करना है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक और कमेंट करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे इस 7 डे क्लास की रेसिपी को शेयर करें ताकि हर कोई घर पर आइसक्रीम प्रिपेयर कर सके। अब मैंने इसमें डाला है जामुन का पेस्ट जो हमने पहले रेडी कर रखा था। आप इसे ग्राइंडर से बीट करें या फिर स्पैचुला से मिक्स कर लें, क्योंकि इसमें जो हम पेस्ट डाल रहे हैं वो काफ़ी थिक होता है, तो आपकी जो आइसक्रीम है वो भी काफ़ी थिक बनेगी, काफ़ी टेस्टी बनेगी। आप इसका टेक्सचर देखेंगे, क्रीमी टेक्सचर तो होगा ही, बट बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आता है और इसका कलर भी बहुत सुंदर आता है। आप चाहें तो इसमें पर्पल कलर एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ कोई भी ऐसी चीज़ यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ। जो फ्रेश फ्रूट का जो कलर है बिल्कुल वही कलर हमारे आइसक्रीम में आने वाला है। इसे बहुत अच्छे से मैंने देखिए बीट कर लिया और अब इस तरह का एक मोल्ड ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे सिलिकॉन मोल्ड यूज़ किया है और इसमें हम 4 से 6 घंटे के लिए, सेम प्रोसेस है। अगर 4 से 6 घंटे में आपकी आइसक्रीम नहीं जमती है तो आप ओवरनाइट अपनी आइसक्रीम को फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दें। क्लिंग रैप से आइसक्रीम को बहुत अच्छे से कवर करें ताकि आइस क्रिस्टल्स इसमें बिल्कुल भी ना आए और इसे आप 4 से 6 घंटे के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दें। 4 से 6 घंटे में अगर आपकी आइसक्रीम रेडी नहीं होती है तो आप इसे ओवरनाइट भी सेट करने के लिए रख सकते हैं। मैं आपको आज शो करूंगी कि इस तरह की आइसक्रीम को हम स्लाइस्ड फॉर्म में कैसे सर्व करेंगे। ये बहुत ही यूनिक वे होता है सर्व करने का। 6 घंटे के बाद हमारी आइसक्रीम देखिए रेडी हो चुकी है। बहुत ही अच्छा इसका जो टेक्सचर है वो आया है और सिलिकॉन मोल्ड में लेने का मेन कारण था मेरा कि मैं इसे इजीली इसी फॉर्म में बाहर निकाल सकूं। आप देखिए कितना अच्छा ये सेम जो शेप हमने दिया है उसी शेप में ये बाहर आ गया है। आप मेरी आइसक्रीम देख सकते हैं, इसका कलर कितना प्यारा आया है। इसमें मैंने कोई एक्स्ट्रा कलर ऐड नहीं किया था और इसका टेक्सचर भी बहुत सुंदर आया है।
अब मैं आपके सामने आइसक्रीम कट करके दिखाऊंगी। बहुत सॉफ्ट और क्रीमी आइसक्रीम है। ये बहुत ही आसानी से इस तरह से स्लाइस में कट हो जाता है और स्लाइस फॉर्म में सर्व करने का तो अपना अलग ही मज़ा है। इस तरह से अगर आप आइसक्रीम को सर्व करते हैं, आप इसमें चॉकलेट सॉस डाल सकते हैं, आप वाइट चॉकलेट सॉस डाल सकते हैं, या फिर आप नॉर्मल इसे जामुन का जो सिरप आता है आप उस सिरप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। स्लाइस फॉर्म में बहुत ही सुंदर हमारी आइसक्रीम दिख रही है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर इसका जो कलर है वो बहुत ही खिलकर आया है, पर्पल कलर का हमारा आइसक्रीम। सी फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से थोड़े से इसमें ब्लैक प्लम्स डाल दिए हैं और उसके साथ हमारी जो आइसक्रीम है वो बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपको ये आइसक्रीम बिल्कुल तोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी इजीली ये कट हो जा रहा है। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है ये ice cream. Specially diabetic patient के लिए भी आप ये आइसक्रीम घर पे प्रिपेयर कर सकते। अगर आप इस पर व्हिपिंग क्रीम और मिल्क मेड ऐड नहीं करना चाहते हैं तो उस कंडीशन पर आप इसमें कॉर्नफ्लोर और मिल्क के साथ ये आइसक्रीम प्रिपेयर कर सकते हैं और अपने घर में जो डायबिटिक पेशेंट हैं उनको भी खिला सकते हैं। फिर मिलेंगे मेरे नेक्स्ट क्लास के साथ। Bye bye.